Hamare Baad Mehfil Me Afsane बहारें हमको ढूंढेंगी न जाने।
सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। गाइस आपने जो अभी स्क्रीन पर वीडियो देखी, आप देख सकते हो ये वाला ट्रेंड इंस्टाग्राम रील पे कितना ज़्यादा वायरल हो रहा है। इस वीडियो पे अभी तक 6.4 मिलियन व्यूज़ आ चुके हैं। सो गाइस आज आपको मैं इसी वीडियो का ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ बहुत ही सिंपल तरीके से। बस आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से करना, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा लेना। आपका भाई डेली इंस्टाग्राम से रिलेटेड नए नए एडिटिंग की वीडियोस लाता रहता है। सो गाइस आते हैं वीडियो की तरफ। गाइस ये वाली वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में सिक्योर वीपीएन एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है प्ले स्टोर से और आपको इसे कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइस आपको एक लिंक पर क्लिक करना है। ये लिंक आपको कहाँ मिलेगा वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। लिंक पर आप क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। नीचे लिखा है यूज टेम्पलेट इन कैपकट, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो थोड़ी सी प्रोसेसिंग होने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। उससे पहले आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इसे आपको एक बार बैक कर देना है और यहाँ पर आपको ओपन कर देना है। जब आप ओपन करोगे तो आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो न्यू पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, नीचे आपको यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से गाइस आपको एक अपनी वीडियो ऐड करनी है जिस वीडियो पर आप ये वाली वीडियो बनाना चाहते हो। तो जैसे यहाँ से मैं एक वीडियो ऐड करके नीचे प्रीव्यू पे क्लिक कर देता हूँ। जब आप प्रीव्यू पर क्लिक करोगे तो थोड़ी देर आपकी प्रोसेसिंग होगी, ये लोडिंग होगी, आपको इस लोडिंग को होने देना है। तो गाइस लोडिंग होने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। ऊपर एक्सपोर्ट पे क्लिक करके नीचे एक्सपोर्ट विदाउट वाटरमार्क पे क्लिक करके सबसे पहले गाइस यहाँ से वीडियो को सेव कर लेना है। वीडियो सेव होने के बाद आपको बताता हूँ इसमें आपको दूसरा इफेक्ट कौन सा लगाना है, म्यूजिक आपको कैसे लगाना है। वीडियो सेव होने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहले गाइस आपको इसकी फाइल कट कर देनी है। फाइल कट करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको अपने मोबाइल में कैपकट ऐप ओपन करना है जो आपने डाउनलोड कर लिया होगा। अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो मैं आपको वीडियो में बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है। फिर आपको यहाँ पर डिस्कार्ड लिखा है, डिस्कार्ड कर देना है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करके जो वीडियो गाइस आपने अभी सेव करी आपको उसी वीडियो को लेना है। वीडियो लेने के बाद आपको क्या करना है, नीचे ऐड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस आपको ये वाली वीडियो में ऑटोमेटिक जो म्यूजिक रहेगा यहाँ से बंद कर देना है। एंड में ब्लैक वाले वाटरमार्क पे क्लिक करके आपको डिलीट कर देना है। फिर आपको शुरू में आना है, ऐड ऑडियो पर क्लिक करना है, साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर फाइल जैसा ऑप्शन आएगा इस पर क्लिक करके फ्रॉम डिवाइस पर क्लिक करके और जो ये वाला म्यूजिक आपको लगा देना है। ये म्यूजिक आपको कैसे डाउनलोड करना है आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से धीरे धीरे आगे चलना है। देखिए जहाँ पर ये ब्लैक वाला इफेक्ट आता है ना, आपको ये ब्लैक वाला इफेक्ट आता है, यहाँ पर अपनी वीडियो में स्प्लिट करना है। अब आपको फर्स्ट वाले वीडियो पार्ट पर आना है, नीचे यहाँ पर फिल्टर वाला ऑप्शन मिलेगा। फिल्टर वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आपको फिल्टर्स पे क्लिक करना है। जैसे मैं आप फिल्टर्स वाला ऑप्शन देख लेता हूँ, यहाँ पर फिल्टर्स वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा।
ठीक है, यहाँ पर देख लेता हूँ मैं, फिल्टर्स वाला ऑप्शन आ गया। फिल्टर्स वाले ऑप्शन पे यहाँ पर आपको थोड़ा सा आगे चलोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोनो नेम का। ठीक है, मोनो नेम पर क्लिक करना है। जब आप मोनो पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको एक इफेक्ट मिलेगा इसमें मोनो पर, ये वाला गाइस देखिए, ये वाला आपको मिल जाएगा ब्लैक एंड वाइट वाला। मैं आपको आगे चलना है, ये वाला बी डब्ल्यू टू वाला। बी डब्ल्यू टू लगाने के बाद इसकी ड्यूरेशन आपको लाइन पूरी बढ़ा देनी है, यहाँ से राइट कर देना है। अभी गाइस हमारी वीडियो बन गई है। वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक ज़रूर से करना। अब बात करते हैं आपको मटेरियल लिंक वगैरह कहाँ मिलेगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गाइस आपको मटेरियल लिंक पर क्लिक करना है। जब आप लिंक पर क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। फर्स्ट वाली वेबसाइट में जाना है, वहाँ पर आपको ये वाली वीडियो का पोस्ट मिल जाएगा। उस पोस्ट में जाने के बाद आप कैपकट ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, म्यूजिक भी डाउनलोड कर लेना और Template Link भी आपको वहीं पर मिल जाएगा। वीडियो आपको सेव करने के लिए ऊपर साइज पर क्लिक करके यहाँ से वीडियो को सेव कर लेना है। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।